कह रहा आर्थिक तंगी उन लोगों के जीवन में आती है जो लोग आलस करते हैं। नंबर दो, कह रहा है वो परमेश्वर की आज्ञाओं का पालन नहीं करते और परमेश्वर के वचनों को ठट्टों में उड़ाते हैं। मैं कह रहा हूं कि उन लोगों की जिंदगियों में हमेशा कह रहा है गरीबी और प्रॉब्लम्स आती है। लेकिन अगर आज आपके घर में, मैं कह रहा हूं कि अगर आलसी बच्चे हैं, अगर आलसी परिवार है, आलसी कह रहे के पत्नी है, तो मैं कह रहा हूं कि वो लोग कभी रिच नहीं हो सकते। लेकिन परमेश्वर अपने लोगों को समझा रहा था, इससे समझना। देखो नीति वचन के अंदर भेद होते हैं, यहां पर भेद दे रहा था छह के छह में। हम नीति वचन के छह के छह को पढ़ते हैं। हाँ हाँ, हम्म
हे आलसी, चींटियों के पास जा, उनके काम को ध्यान दे और बुद्धिमान हो।
हम्म हाँ, देखो क्या कह रहा, कह रहा हे आलसी, कह रहा चींटियों पर ध्यान दे। किस पर ध्यान दे? चींटियों पर। इसका मतलब कह रहा है कि अपने बच्चों पर ध्यान दे, कह रहा है अपनी पत्नी पर ध्यान दे, ये भी एक चींटी की तरह है। कह रहा है अपने परिवार पर ध्यान दे, कह रहा है आलसी उस चींटी पर ध्यान दे, कह रहा है कि वो किस प्रकार से काम करती है, मतलब कि वो दिन ही दिन में, धूप ही धूप में, कड़ी धूप में मेहनत करके वो आ जाती है। लेकिन यहां पर कह रहा है कि आज अगर कोई फिजूल खर्च करने वाले बच्चे आपके घर में, अगर फिजूल खर्च करने वाली पत्नी आपकी लाइफ में, मैं कह रहा हूं कि आज ही मैं कह रहा हूं कि परमेश्वर उन लोगों को सुधार दे यीशु मसीह नासरी के नाम में, क्योंकि आने वाला टाइम अच्छा नहीं है।
आमीन।
इसलिए इन लोगों के लिए पवित्र आत्मा ने मुझे मैसेज देने के लिए बोला कि किन लोगों पर आती है विपत्तियां, किन लोगों के ऊपर आती हैं तंगियां। कह रहा है जो आसानी से उधार ले लेते हैं। बहुत सारे लोग, तीसरा पॉइंट बता रहा हूं कि जो आसानी से उधार ले लेते हैं, पहला आपने आलसपन, दूसरा कह रहा है कि जो आज्ञा नहीं मानते, तीसरा जो प्रार्थना करने में आलस करते हैं, मतलब कि चौथा कह रहा है कि वो क्या है कि पॉइंट ये कह रहा है जो आसानी से लोन ले लेते हैं। बहुत सारे लोग आते हैं और लोन ले लेते हैं फटाफट, आसानी से फटाफट उनका दिल करता है और जिससे भी उधार लेते हैं, भाई साहब आपको दस हजार मिलेंगे, बीस हजार मिलेंगे, देंगे क्या भाई साहब, दे देंगे क्या, और जो उनको दे दे वो उधार फटाफट ले लेते हैं। लेकिन ये भी नहीं सोचते कि मेरा क्या होगा। लेकिन परमेश्वर का आत्मा अपने लोगों से बात कर रहा है, कहता है कि अगर आज आपको परमेश्वर के कामों में ब्लेस होना है तो अपने लिए प्रार्थना करना है, अपने बच्चों के चींटियों की ओर ध्यान देना है, अपनी पत्नी चींटी की ओर ध्यान देना है और उसके लिए प्रार्थना करना है कि परमेश्वर ये जो चींटी मेरे घर में है इसको प्रार्थना करने वाली बना, इसको फिजूल खर्ची से बचा। पवित्र आत्मा फिजूल खर्ची से बचा। शैतान लोगों को मूर्ख बनाता है। कैसे बनाता है? <clears throat> मैं देख रहा था <coughs> मैं देख रहा था एक शॉप के बाहर, वहां पर कह रहे कि बार बार वहां पर एक लेडीज देखता हूं मैं, लेडीजों को ज्यादातर मैं देखता हूं कई बार। तो मैं पिछले साल नोट कर रहा था कि वहां पर लिखा कि एक वहां नोट लगा हुआ था कि पांच हजार में, पांच हजार में लेडीज को बोले पांच हजार में साड़ी मिल रही, ले जाओ ले जाओ। और लेडीज कह रही दिमाग खराब है तेरा, पांच हजार की साड़ी लेंगे, दस हजार की साड़ी लेंगे, चल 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 परा। उस अपने पति को बोल रही थी चल, पति कह रहा था चल चल ले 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 ले, कह रहा ना ना, कह रहा चल चल इतनी महंगी साड़ी नहीं लेते। एक दुकान में सेल लगी हुई थी और वहां पर सेल में लिखा, कह रहा चार साड़ियां ले जाओ पांच हजार में। वो कहती देखो सही दुकान पर आ गई। और इसी समय वो गए और वो दुकान में गई और दुकान में जाकर फटाफट उसने साड़ी को लिया और चार साड़ियां ले आई घर पे। चार साड़ियां लाने के बाद एक भी नहीं सजी साड़ी, एक भी नहीं सजी, क्योंकि वो बेकार साड़ियां थी पांच हजार में, और उसने तीन साड़ियां तो दान ही कर दी। किसको कर दी? अपनी नौकरानी को दान कर दी, और एक साड़ी में और लगाकर खुश हो रही है, करीब पांच हजार की है। इसका मतलब कि मूर्ख बनाता है शैतान बहुत सारे लोगों को। फिजूल खर्चियां करना बंद करो, अगर नहीं करती आप गुस्सा ना करो, डंडा ना उठाओ भाई साहब, प्रार्थना करो। मैं आपको बता रहा हूं कि प्रार्थना से बहुत बार परमेश्वर आपके बच्चों की, आपके परिवार की फिजूल खर्ची बंद करने वाला है। मैं बताना चाहता हूं कि ऐसे ही मैं आपको बता रहा हूं कि जब मैं प्रभु में आया नया नया, तो ऐसे ही कई एक विश्वासी औरत, जहां हम किराए पर रहते थे करनाल में, तो वहां पर एक औरत मिल गई और वो बड़ी फैशनेबल थी, और उसने वो मेरी पत्नी को बोली चलो चलो बाजार चलते हैं। मैं देखता मेरी पत्नी कहाँ है, करे कि बाजार गई है। अरे अगले शुक्रवार कहाँ है, करे बाजार गई है। जब भी मैं पांच बजे आऊँ तो उसी समय लिखा बाजार गई है, बाजार गई है। मैंने कहा ओहो ये तो बड़ा मुश्किल है। तो उसके साथ घूमने जाती, लेकिन मैंने कहा उसके बाद पैसे तो होते नहीं, तो लेकिन वो कोई बात नहीं, बाजार गई है तो कोई बात नहीं, मैं खुश था। लेकिन एक मेरी एक दिन मेरी पत्नी ने आके मुझे बोला दो हजार दो, गुस्से में। मैंने कहा डर गया, मैंने कहा मैंने कहा भाई साहब ये क्या हो गया, बुरी संगति का असर हो गया लगता है। तो उसी समय मैंने उसी समय गुस्सा तो आया, मैंने कहा तुझे पता है हमारी सैलरी, मैंने कहा इतना नहीं मिलता, मेरे पास दस विश्वासी सारे हैं, मैं कोई सरकारी नौकरी थोड़ी करता हूं। लेकिन उसी समय मुझे गुस्सा आया, मैंने कहा मैं अपनी पत्नी को लगाता हूं एक, मैंने कहा उसको सुधारता हूं मैं, लेकिन नहीं, मैं कह रहा हूं कि डंडा हाथ नहीं सुधारने वाला, आपका क्रोध आपके बच्चों आपके परिवार को नहीं सुधारने वाला, आपकी प्रार्थनाएं सुधारने वाली। आप आलस करते रहते हैं, कोई बात नहीं आज पत्नी कोई बात नहीं बाजार में गई है, कोई नहीं कल इसके लिए प्रार्थना कर दूंगा आएगी, अरे कोई बात नहीं बच्चा आज दूसरों के साथ वीडियो गेम खेलने गया, कोई बात नहीं चल बेटे आज तो खेल ले, कल प्रार्थना कर दूंगा। मां बोलती रहती है इसके लिए प्रार्थना करो, और एक प्रार्थना करो, ये सुधर नहीं रहा, वीडियो गेम खेल रहा, आज बॉयफ्रेंड के साथ जा रहा, आज गर्लफ्रेंड के साथ जा रहा, कोई नहीं कॉफी शॉप में ही तो जा रहा। लेकिन बाद में पता लग रहा है कि भाई साहब दोनों शादी कर ली और भाग गए घर से। इसका मतलब क्या है, आलस कर रहे हो आप। लेकिन आप उसी समय प्रार्थना करो। मैं आपको बता रहा हूं कि जब मुझे मैं लेटा हुआ था और उसी समय मुझे पवित्र आत्मा ने कहा हेलो, करा शैतान करा के गड़बड़ करना चाहता है, उठ अपनी पत्नी के लिए दुआ कर। और मैं उसी समय उठा, मैंने कह रहा हूं कि मैं पूरी रात मैं कह रहा हूं पंजाब से मैं हीलिंग क्रूसेड करके आया था, और मैं आपको बता रहा हूं कि मैं दो बजे पहुंचा और दो बजे मुझे मैं जैसे ही लेटा प्रभु ने मुझे उठा दिया और मैंने अपनी चींटियों के लिए, अपने परिवार के लिए, अपने लोगों के लिए प्रार्थना करना शुरू कर दिया। उसी समय मैंने अपनी पत्नी के लिए प्रार्थना किया और मैंने उसी समय परमेश्वर को कहा मुझे बुद्धि दे परमेश्वर, तो परमेश्वर ने मुझे बुद्धि दिया। मैंने उसको दो हजार का नोट दिया, और हजार हजार के नोट होते थे उस समय में, मैंने उसको दो हजार दिए, मैंने कहा हजार दिया, पता नहीं दो हजार दिया, मेरे याद नहीं है, लेकिन मैंने उसको जब दिया तो उसी समय मैंने कहा ये ले बाजार में जा। और उसी समय जब वो बाजार में गई तो उस समय में हाँ हजार का नोट दिया था, तो उस समय जब वो बाजार में गई उसके साथ मैंने कहा जा कोई बात नहीं तू भी घूम कर आ जा, लेकिन पहले मैं प्रार्थना करता हूं तेरे लिए। और मैंने इसी समय प्रार्थना किया दोनों को आ, साथ में खड़ा करके मैंने कहा परमेश्वर ये दो दोनों सहेलियां जो और मेरी पत्नी जो जा रही है बाजार में, परमेश्वर इसको पवित्र आत्मा बरकत देना, जब भी ये खर्चा करे बरकत देना, जिस दुकान पर जाए बरकत देना। बस मैंने प्रार्थना कर दिया, आमीन बोल दिया और वो चली गई। और उसने वहां पर बहुत शॉपिंग करने की कोशिश की, वो जो भी सामान लेती, जो भी कपड़े देखती उसको पसंद नहीं आता, जो भी सैंडल देखती पसंद नहीं आता, दुकानदार से लड़ाई हो जाती उसकी। और उसी समय वो जब घर आ रहे थे तो वो बोले कि मेरा पति मेरा मजाक उड़ाएगा, कह रहे ऐसे करते दस रुपए का कप तो ले चलते हैं। <laughs> तो ना, और दस रुपए का कप खरीद कर वो आगे मैंने कहा अरे ये क्या है? मैंने कहा नौ नौ सौ नब्बे रुपये वापस कर रही है। मैंने कहा ये क्या किया तूने? मैंने कहा तू कुछ लेके नहीं आई? कह रही तूने, आपने प्रार्थना ही ऐसे कर दी थी, बरकत आ जाए, बरकत आ जाए। मैं उसी से मैं हंसने लगा। मैं आपको बता रहा हूं कि पवित्र आत्मा ने मुझे कहा था, कह रहा है कि तेरी पत्नी बड़ा नोट खर्चने से डरती है, इसलिए गब्बी पत्नी मांगे तो उसको दस दस के नोट नहीं देने, सौ सौ के नोट नहीं देने, पांच पांच सौ के नोट नहीं देने, उसको सबसे बड़ा नोट देना कि बाजार में खर्चते हुए डरे। आज बहुत सारे विश्वासी ऐसे हैं वो बड़े नोट खर्चते हुए डरते हैं। मैं आपको बता रहा हूं कि जब वो बड़ी चीजें खर्चते हुए डरते हैं, जैसे आपके पास गोल्ड होता है और आप उसे बेचते हुए डरते हो, अगर आपकी जेब में पैसे होंगे तो आप फट से खर्च देंगे, लेकिन आप गोल्ड नहीं खर्च सकते। मैं आपको बता रहा हूं कि इसलिए कि अगर आपके पास पैसा पड़ा है तो आप सेव कर लो उसको। मैं फिर से बता रहा हूं कि आपको कुछ चीजों में सेव कर लो। परमेश्वर का आत्मा कह रहा है कि जब आपके पास पड़ा होता है तो आप खर्चा करते हैं, तो इसके लिए कह रहा है कि आपको सेविंग करना है, किसी भी चीज में आपको सेविंग करना है जिससे आपको प्रॉफिट हो। तो पवित्र आत्मा अपने लोगों को बता रहा है। मैं कह रहा हूं कि अगर आज कह रहा है कि नहीं सुधर रहा कोई, मैं कह रहा हूं आपकी प्रार्थनाएं सुधार सकती हैं, क्योंकि परमेश्वर कह रहा है उस घर में खर्चे ज्यादा होंगे, बरकत नहीं होगी। कह रहा है जहां पर खर्चालू पत्नियां, खर्चालू कोई शुरू जरूरी नहीं होता, मुझे पता बहुत सारी लेडीज मुझे घुर रही हैं, पत्नियां ही नहीं होती खर्चालू, पति भी होते हैं, बहुत सारे पति भी खर्चालू होते हैं, बहुत सारे बच्चे भी खर्चालू होते हैं। तो आज अपने अपने हाथों को उठाओ और जो लाइव में देख रहे हैं अपने अपनी पत्नी के और अपने बच्चों की तरफ देखते हुए बोलो कि आज मुझे विश्वास है कि मेरे बच्चे आपसे खर्चालू नहीं होंगे। मेरी पत्नी के लिए मैसेज है ये, मेरे पति के लिए मैसेज है, मेरे बच्चों के लिए मैसेज है। मैं कह रहा हूं कि अगर आप खर्चा अधिक कर रहे हैं तो इसका मतलब परमेश्वर उन लोगों के घर में ज्यादा धन कभी नहीं देता जो लोग अपनी हैसियत से ज्यादा खर्चा करते हैं, सिर्फ किस लिए, शानो शौकत दिखाने के लिए। हमारे पास मर्सिडीज है आप भाई साहब, और मर्सिडीज में चल रहा है और भाई साहब एसी भी नहीं चला रखा, गर्मी में भाई साहब बैठे वहां पर कह रहे एसी भी एसी भी नहीं चल रहा। क्यों? बस लोगों को दिखाना है मोहल्ले वालों को कि मेरे पास एसी है, मेरे पास गाड़ी है, मेरे पास मर्सिडीज है, तेरे से अच्छी गाड़ी है, लेकिन एसी भी नहीं चलाते, पेट्रोल डालने के पैसे नहीं है। लेकिन परमेश्वर का आत्मा कह रहा है कि ये शानो शौकत दिखाने का कह रहा टाइम नहीं है, ये प्रार्थना करने का टाइम और बढ़ने का टाइम है, बुद्धिमानी का टाइम है। तो परमेश्वर आपकी जिंदगियों में काम करे। हम नीति वचन के पच्चीस के चार को देखते हैं तो वहां पर लिखा कह रहा चांदी से कह रहा जब मैल दूर कर देते हैं, कह रहा वहां पर लिखा चांदी में से जब मैल दूर हो जाता है तो वो सुनार के काम आता है। इसका मतलब कह रहा है कि जब आपके कह रहा है अंदर से कह रहा है कि वो मैल दूर हो जाएगा तभी तो आप परमेश्वर के और लोगों के काम आओगे। अगर आपके अंदर से ये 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 खर्चालूपन का स्वभाव आपके अंदर से नहीं जाएगा, या ये जिद्दीपन का स्वभाव नहीं जाएगा कि आप कह रहे हैं कि आप खर्चालूपन का स्वभाव नहीं कर रहे, तो परमेश्वर बरकत कहां से देगा? तो सुनार जो परमेश्वर सुनार है आपकी नजर में, तो कह रहा है कि वो आपको गोल्ड क्यों देगा, वो गोल्ड जैसी आशीषें क्यों देगा आपको? कह रहा है इसलिए नीति वचन बोलता है, कह रहा है कि आपको समझना है, क्योंकि आने वाले समय में ऐसी परिस्थितियां आएंगी, बहुत सारे युद्ध होने वाले हैं। और पवित्र आत्मा ने मुझे कहा कि बहुत युद्ध होने वाले देश में, अभी मैं कह रहा हूं कि जब मैंने प्रार्थना किया इजराइल के लिए तो शांति आ गया, लेकिन उसी समय पवित्र आत्मा ने मुझे कहा फिर लोग इजराइल का लालच करेंगे। जकरिया की पुस्तक में लिखा तेरह के एक में कि बहुत सारे लोग इजराइल का लालच करेंगे। मैं आपको बता रहा हूं कि आप फिर दोबारा युद्ध होंगे सितंबर से, फिर ऐसे मैंने कहा था कि आप रोकटों की आवाजों को सुनेंगे, हर देश सुनेगा, हर देश, हर कंट्री, और लोग डाउन हो जाएंगे, आप ठां ठां की आवाजें सुनेंगे, अपने घरों में बैठ जाएंगे। मैं कह रहा हूं बड़े हालात खराब होने वाले हैं, लेकिन परमेश्वर का आत्मा कह रहा है, कहता है इसलिए कह रहा है कि आप सेविंग करो, जो कुछ है आप सेव करो, जो कुछ है आप सेव करो, जो कुछ है सेव करो। इसका मतलब कि पवित्र आत्मा आपसे प्यार करता है, आपको आपको सही टीचिंग दे रहा है कि आपको समझना है कि आप कह रहा है कि जब चांदी में से कह रहा है कि चांदी के ऊपर से मैल दूर करोगे तो कह रहा है कि तभी सुनार के काम आओगे। आप चांदी हो, आप परमेश्वर की नजर में गोल्ड हो, आप मैं कह रहा हूं सिल्वर हो, लेकिन परमेश्वर आपको इस्तेमाल नहीं कर रहा। क्यों नहीं कर रहा? आपको आशीष नहीं दे रहा। क्यों नहीं दे रहा? इसलिए नहीं दे रहा क्योंकि आप अपने मैल को साफ ही नहीं कर रहे, अपने पापों को मान ही नहीं रहे हो, अपनी गलतियों को मान ही नहीं रहे हो। आप परमेश्वर को कह ही नहीं रहे कि परमेश्वर मैं आलसी हूं, आप मानते ही नहीं कि हाँ परमेश्वर मैं प्रार्थना करनी मुझे नहीं आती, परमेश्वर हाँ आप कहते ही नहीं कभी भी। पवित्र आत्मा कहते हो हाँ मैं तो बड़ी प्रार्थना कर दी है, मैं तो बहुत प्रार्थना कर दी है। आज फॉरेन में चले जाओ, लोग ऐसे ही बोलते हैं मैं तो बहुत प्रार्थना करता, बहुत रब नु मंदा, बहुत दर्शन देखता, लेकिन खाक देखते हैं नहीं देखते। मैं आपको बता रहा हूं कि परमेश्वर का आत्मा कह रहा है कि बहुत बहुत लोग प्रार्थना करने वाले लोग हैं, पांचों उंगलियां बराबर नहीं होती, लेकिन पवित्र आत्मा अपने लोगों से बात कर रहा है इस समय में कि परमेश्वर कह रहा है, कहता है कि सेव करना है हमें, कह रहा है जो सही काम में। मैं आज आपको जिसके पास है तीन और भी कह रहा है कि हाँ बाइबल बोलती है, कह रहा है जिसके पास है उसको और भी दिया जाएगा। मैं सेव करने के बारे में क्यों बता रहा हूं आपको, जब हम पढ़ते हैं मत्ती के चैप्टर में, देखो वहां पर क्या लिखा कि जिसके पास है उसको और भी दिया जाएगा। मत्ती में मैंने भेजा था अशोक तेरे को, देख चेक करो। हाँ हाँ,
क्योंकि जिसके पास है उसे दिया जाएगा और उसके पास बहुत हो जाएगा, पर जिसके पास कुछ नहीं उससे जो कुछ उसके पास है वो भी ले लिया जाएगा।
हम्म, कौन सा वचन है बताया कर।
मत्ती तेरह का बारह।
मत्ती तेरह के बारह में क्लियर लिखा, कह रहा है कि जिसके पास है उसको और भी दिया जाएगा, जिसके पास नहीं है उससे वो भी ले, ले लिया जाएगा। इसका मतलब कि ये परमेश्वर का कलाम है और पूरा होके रहेगा। बहुत सारे लोग इस बात को नहीं समझते और परमेश्वर को दोष देते रहते हैं, परमेश्वर मेरे घर से बरकत नहीं आएगी, बरकत नहीं आएगी, बरकत अच्छा बरकत कोई नहीं, एक स्वर्गदूत डंडा लेकर आएगा, भाई साहब दे रही बच्चे को ले आना लाख रुपए का मोबाइल, हैसियत है नहीं तेरी, तुम बच्चे को लाख रुपए का मोबाइल खरीदवा रही है, अभी थोड़ा डट जा। हरियाणा में बोलते हैं हमारे डट जा, थम जा थोड़ी देर, <laughs> आप थोड़ा बैठ जा, अभी थोड़ा रुक जा, दे देंगे एक लाख का मोबाइल। परमेश्वर मना थोड़ी कर रहा है। बच्चों को भी प्यार से टैग किया जाता है या प्रार्थनाएं की जाती हैं, लेकिन कह रहा हूं कि आपके जीवन में कह रहा है कि आप परमेश्वर को दोष दे रहे हो, लेकिन वो कह रहा है जिसके पास है उसको और भी दिया जाएगा, जिसके पास नहीं है उससे वो भी ले लिया जाएगा। जब परमेश्वर कहे खर्चो तो खर्चो, जब परमेश्वर कहे सेव करो तो सेव करो। इसका मतलब कि परमेश्वर का आत्मा आपको कुछ सेव करने के लिए बोल रहा है। मुझे नहीं पता मैं आज ये मैसेज क्यों दे रहा हूं, लेकिन पवित्र आत्मा ने मुझे निचोड़ा है इस मैसेज देने के लिए, इसलिए मैं आपके सामने ये मैसेज लेकर आया कि बहुत सारे लोग, पवित्र आत्मा ने मुझे कहा पूरे वर्ल्ड में पैसे की बर्बादी कर रहे हैं। और जो आया चल भाई, भाई साहब जो आया जो भाई, लेकिन ठीक है वो टाइम था कि आपने बहुत कमाया और बहुत टाइम था आपके पास अभी है, लेकिन अब जो है पूरे 2 साल आपके पास ऐसा हो सकता ना हो, और 2028 का टाइम तो बहुत माड़ा आएगा, मैं आपको बता रहा हूं। लेकिन परमेश्वर का आत्मा आपको बता रहा है सेव करो, मैं फिर से कह रहा हूं, नहीं तो गवर्नमेंट आपको खाना खिलाएगी सड़कों पर, जो खासकर फॉरेन में लोग हैं। मैं आपको बता रहा हूं कि पवित्र आत्मा अपने लोगों से बात कर रहा है, इन चीजों के लिए मैं बता रहा हूं, क्योंकि बहुत सारे देश मुझे दिखाया, मैंने दर्शन में देखा कि बहुत सारे देश डूब गए पानी से, और जैसे सिंगापुर, मलेशिया, ऐसे छोटे छोटे देश मैं कह रहा जो पानी के टापू पर है, आने वाले समय में डूब गए। लेकिन ये हो सकता है 3-4 सालों में हो जाए, 5 सालों में, 7 सालों में, 8 सालों में हो जाए, लेकिन मैं कह रहा हूं आपकी सेविंग क्या होगी। मैं आपको बता रहा हूं आपकी सेविंग क्या है। परमेश्वर का आत्मा कह रहा है, कह रहा है कि आपकी सेविंग होना जरूरी है। कहता है कि आप सेव करो। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आपसे बिल्कुल तुम कंजूस हो जाओ, लेकिन परमेश्वर का आत्मा कह रहा है कि प्रार्थना करो, क्योंकि इंसान सेविंग नहीं कराता, परमेश्वर सेविंग कराता है। मैं कह रहा हूं कि आप समझ रहे हैं मेरी बात को, जिसके पास है उससे वो भी कह रहा कि है उसको दिया जाएगा, जिसके पास नहीं है वो भी ले लिया जाएगा। मैं एक उदाहरण से आपको समझा रहा हूं। जब आप बैंक में लोन लेने के लिए जाते हैं, मकान लेने के लिए जाते हैं, तो आप बोलते हैं कि मुझे लोन चाहिए। वो बोलता है आपको कितना लोन चाहिए, 50 लाख लोन चाहिए। तो बैंक वाला आपसे पूछता है, कह रहा है कि आपके पास कितना है, और आप बोलते हैं मेरे पास तो कुछ भी नहीं है। तो बैंक वाला आपकी तरफ देख के हंसेगा, बोला <laughs> कह रहा अच्छा, बैंक कभी उस व्यक्ति को लोन नहीं देता जिसके पास 20% ना हो। मतलब डाउन पेमेंट अगर आपके पास नहीं है तो गाड़ी नहीं मिलने वाली, कार नहीं मिलने वाली। इसका मतलब कुछ ना कुछ सेविंग तो आपकी होनी चाहिए। अगर आपकी जेब में पैसे हैं, मैं कह रहा हूं 10 रुपए भी हैं, तो परमेश्वर मिरेकल शक्ति आपको दिखाने वाला यीशु मसीह नासरी के नाम में। अगर आपके पास वो भी नहीं है तो बाइबल बोल रही है, कह रहा है कि जिसके पास है उसको और भी दिया जाएगा, जिसके पास नहीं है उससे वो भी ले लिया जाएगा यीशु मसीह के नाम में। आज आपको समझना है, कह रहा है लेकिन गॉड मिरेकल शक्ति उस व्यक्ति को दिखाता है, कह रहा है जो सेविंग करता है। अगर आज आप सेविंग देखना चाहते हैं, बाइबल से देखो कि फिर यहां पर देखते हैं हम यूसुफ के बारे में उत्पत्ति के चैप्टर में 41 के 35 और 36 में इसको लिख लो। मैं कह रहा हूं कि अगर आप लिख लेंगे, परमेश्वर काम करेगा आपकी लाइफ में, आपके बच्चों की पीढ़ियां सुधर जाएंगी, आपके आने वाले 2 साल बड़े अच्छे से कटने वाले हैं। मैं कह रहा हूं 8 साल अच्छे से कटने वाले हैं, 10 साल अच्छे से कटने वाले हैं। आप ब्लेसिंग में बदलते चले जाएंगे यीशु मसीह के नाम में। आज क्या हो रहा है, आप कर रहे हैं, आप जो कर रहे हैं अच्छा कर रहे हैं, क्योंकि मैं किसी के लिए नहीं बोलूंगा आप किसको दे रहे हैं किसको नहीं दे रहे। आप बड़ा फट फटाफट आप देखते नहीं है कि नहीं नहीं नहीं। मैं जानता हूं एक बहन को ऐसे इंग्लैंड में रहती है और उसके रिश्तेदार कहीं फॉरेन में रहते थे और इंडिया में या पाकिस्तान में रहते थे, और उसको उसको वो वो बेचारी बहुत शरीफ थी और उसको बोलते रहते थे कि ला बहन ऐसे कर 10,000 भेज दे, अच्छा बहन 20,000 भेज दे, भेजी जा रही है। <laughs> बाद में बता रही है कि आज उसके ऊपर 1 करोड़ 10 लाख रुपए का कर्जा है। मैं आपको बता रहा हूं कि परमेश्वर का आत्मा देखता है, कह रहा है कि अब ठीक है, एक हेल्प करने का टाइम था, लेकिन एक टाइम जो है कहता है कि आपकी सेविंग का टाइम है, आपके पास है ये सेविंग का टाइम, तो परमेश्वर कर रहा है। देखो यूसुफ के समय में जब अकाल आया, जब 7 साल अकाल के आए, तो उससे पहले ही यूसुफ ने फिरौन से सेविंग करा दिया। उसने कहा सेविंग कर, करा जो कुछ है सेव कर उसे, करा अपने देश के लोगों को बोलना स्टार्ट कर दे, और उसने उसको सेविंग करना स्टार्ट कर दिया।